हे दोस्तों, फाइनली मैंने खरिद लिया जिरोक्स नसीन मेरे स्वाप के लिए, करीब दो साल के बाद मैं इसको खरिद पाया, दो साल पहले मैंने साइबर कैफे सुरू किया था मेरा, एक लैप्टॉप और एक प्रिंटर जो G4010 है कैनॉन का, इस प्रिंटर से मैंने स्टार किया था, इस प्रिंटर का वरेंटी 15,000 प्रिंट पे खतम हो जाता है, लेकिन मैं इस पे करीब करीब 60,000 तक प्रिंट कर दिया, बहुत साथ गया यह मेरा, लेकिन आप इसका रेष्ट करने का वक्त आ गया है, क्यूंकि इसका अभी बड़ा भाय आ चुका है, यारे यह मैंने लिया, इस इज क्यों सेडा टाशक अलफा 2320 जो की एक लेजर जेट प्रिंटर है, प्रिंटर कमज लिया, तो इसमें बहुत सारा फंक्षन है, पूरा फूल जर लो जर अद्म्षन है, सब कुछ इसमें है, एक बड़ा जरोफस मैसिन है, इसका निचे का प्यों प पेपार ट्र और इसका मॉडल जो इसका मॉडल नंबर है 2320 इस पर alif फूल मतलब मज़ा आ गया इस का जो पोग्रामिंग है आप चार पोग्राम एक साथ कर सकते हो पर लेकिन वह अपर निच तो बहुत ही बड़िया एक Printer Cam Jerox Machine ने इसका थोड़ा डीटेल स्पेसिफिकेशन आप लोगों को बाता देता हूं एक मिनिट में 23 pages print कर सकता है A4 size का और जो A3 paper है वो A3 paper 10 pages एक मिनिट में print कर सकता है जो की बहुत ही बड़िया है इधर आपको मिल था एक 2-line LCD display जो की आता है आलफा न्यूमेरी कीपड के साथ और यह print कर सकता है 1200 dpi पर इसका जो रेजूलेशन है प्रिंटिंग का वो है 1200 dpi तक यह print कर सकता है और इसका जो scanning resolution है इधर आप इसको scan कर सकते है scan करके अपना computer में ले सकते है यह 600 dpi पर scan कर सकता है तो बहुत ही बढ़िया है इस range में इधर बहुत सारा features आपको दिया जाता है इस features की मदर से आपका daily life में जो jerox करना होता है वो बहुत ही easy हो जाता है और इधर आपको और एक paper ट्रे देखनों को मिलता है इधर से भी आप paper डाल सकते है और नीचे तो इधर paper tray है तो बहुत ही एक budget friendly jerox machine है जो की कियो सिरा की तरफ से आता है जो build quality है इसका बहुत ही premium quality है बहुत ही मजबूत है तो build quality पे तो एकदम zero doubt है मैं इसको क्यू purchase की आप लोग को बता देता हूँ मेरे पास उतना budget नहीं था बड़ा jerox machine लेने का और मेरे जो इधर locality है बहुत ही कम है तो ज्यादा jerox नहीं होता अगर आपके पास दिन में 500 से ज्यादा page नहीं आता है jerox का तो ऐसा jerox machine आपके लिए best है जो नीचे का जो portion आता है इस बड़ा jerox machine का कोई भी jerox machine का नीचे का जो पोरसान आता है उसको आपको कोई ज़रות नहीं है क्यूंकि उसके मदद से आपको सर्पेज ही राखना होता है मतलब अलग-अलग पेज का जो साइज होता है ओ सब पेज आपको राखना होता है तो ओ सेफ पाईसा परबाद ही मुझे लगता है उसके लिए 40,000 आपको एक्टरा देना पड़ेगा तो तीन जो ट्रे होता है उसके लिए तो मैंने ये लिया बहुत ही बाजेट फ्रेंडली है और इसका जो और एक छोटा वाला मॉडेल होता है 2040, M2040 जो मॉडेल होता है ओ मॉडेल बहुत ही अच्छा है लेकिन ओ थोड़ा कॉंपेक्ट हो जाता है मतलब उसका साइज के हिसाब से बहुत ही कॉंपेक्ट है तो अगर उसके थोड़ा ज्यादा प्रोब्लेम आ जाता है तो उसको ठीक करना थोड़ा मुश्किल होता है मेरा जो दोस्त है वो जिरॉक्स नेशिन का टेकनीशियन है तो उसी ने मुझे को ये प्रेफार किया है मेरे दुकान के हिसाब से और मेरा जो बाजेट के हिसाब से तो अगर आप इसको लेना चाते हैं तो आप इसको चेक आउट कर सकते हैं और यह कोई पेड प्रोमोशन नहीं है मैं इसको लिया हूँ और मुझे अच्छा लगा तो इसलिए मैं आप लोगो को बोल रहा हूँ अगर आपको ख़ड़ना तो आपका नीड्स जो है और आप खुद पहचाने और उसके बाद आपना इसाब से जेरोक्स मेशन लीजिए मेरा जो नीड्स से मैच करता है तो इसलिए मैं जेरोक्स मेशन लिया और इसका जो वार्माप टाइम है जो पहले जेरोक्स मेशन स्टार्ट करने पर जो वार्माप होता है वह 17.2 सेकंड लेता है इसका वार्माप टाइम जो बहुत ही कम है एक जेरोक्स करके दिखा देता ह इसका जो quality हो क्या इसा होता है तो पहले मैं Jerox machine को यहां पर button प्रेस करके start करता हूं और जो starting और printing time पर जो वार्ट यूज करता है वो 4500W है 4500W लेता है प्रिंटिंग करने पर और जो starting point है यहां पर और जो ready mood में होता है जो Jerox करने के time 75W लेता है और अगर आपने इधर energy saving mode on कर दिया तो यह 1.1W पर रहता है मतलब sleep mode पर रहता है जो बहुत ही अच्छा होता एक Jerox machine के लिए क्योंकि one point watt watt कुछ नहीं है आपका indicator one point watt watt यूज करता है सायद और इसका एक Jerox करके आप लोगों को दिखा देता हूं देखे मैं यह page यहां पर Jerox कर रहा हूं इधर मैंने page को डाल दिया और इधर मैंने density को थोड़ा कमा दिया माइनास 3 पर कर रहा हूं अब Jerox कर रहा हूं देखिए बहुत ही अच्छा है फ्रेश एकदम Jerox आया है आप लोगों को सायद दिख रहा होगा देखिए और इधर आपको देखने होको मिलता है यूएसbी से print option जो की आप computer से यूसबी के मदद से print दे सकते हैं जो बहुत ही अच्छा है की औप्शन है अगर आपका Depois Printing है तो आप इसकी मदद से डूपलेक्स प्रेंटिंग ही कर सकते है और इसका जो duplex printing है बहुत ही तगड़ा है भाई अगर आपको duplex printing करना है तो बहुत ही easy function है यहापको duplex मारना है और two side कर देना है आपको दो side scan करके duplex अगर कर दिया तो वो एक बार बाहर निकालेगा page को और फिर से अंदर ले जाएगा और duplex करके बाहर दे देगा तो बहु तो अगर आपको micro jerox करना है तो micro jerox का भी feature sis पे है इसको आप एक page पे चार page को combine कर सकते है जो की बहुत ही अच्छा एक option है अगर अबहराल conclusion आपको बोलू तो यह बहुत ही अच्छा jerox का प्रिंटर है और इसका price के बारे में आते तो इसका price मेरे को पढ़ा है 48,000 जो की tax सब कुछ लेके इसको 48,000 मेरे को पढ़ा है अगर आपने भी machine खरे दे तो आपको कितने में पढ़ा मेरे को comment में जरूर बताईए अगर आपको इसका कोई detailed video चाहिए कैसे आप इसका program set कर सकते है इसका density कैसे कमा सकते है legal paper to a4 paper a3 paper to a4 paper अगर ऐसा आपको कुछ चाहिए तो आप वीडियो के नीचे comment कर सकते है अगर 5-10 comment ऐसे आ जाता है तो मैं एक इस पर dedicated video बना दूँगा चलिए दोस्तो इस वीडियो में तो इतना ही अगर ये वीडियो आपको पसंदा है तो वीडियो के एक like कीजिए और हमारे चनल को subscribe कीजिए हमें ऐसे ही motivate करते रहिए आगे धन्यवाद